Namskar dosto, मैं समीर आप सभी के अपने ही YouTube channel digital power में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, कृषि विभाग की तरफ से जो है सात प्रकार के पदों के लिए नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है और इसमें दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन पास जो भी व्यक्ति किए हुए हैं वो आवेदन कर पाएंगे। कम से कम दसवीं पास है तो आवेदन कर पाएंगे। जिसमें जो है पोस्ट जो है सहायक, लेखापाल, कंप्यूटर ऑपरेटर, प्रयोगशाला अनुचर, चालक और लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर और गार्डनर की है। यह भर्ती जो है आपको इसकी अप्लाई जो है वो अप्लाई की प्रक्रिया शुरू है और इसमें अप्लाई कैसे करना है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और इसका नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है, इस नोटिफिकेशन के अनुसार क्वालिफिकेशन आपका क्या होना चाहिए, आवेदन कैसे करेंगे इत्यादि जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। सबसे पहले यह भर्ती जो है बिहार कृषि विश्वविद्यालय sabaur भागलपुर के द्वारा जारी किया गया है नोटिफिकेशन, जिसमें प्रतियोगिता परीक्षा यानी लिखित परीक्षा और स्किल टेस्ट इंटरव्यू के माध्यम से छात्रों का सिलेक्शन किया जाना है, जिसके लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नोटिफिकेशन आप इस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस से इसको आप डाउनलोड करके और आवेदन कर पाएंगे। विज्ञापन संख्या ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे चार दो हज़ार तेईस है। नीचे आएंगे, आवेदन करने की जो डेट है वो आपको बताया गया है कि आप अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस से आवेदन स्टार्ट हो चुका है और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस रखा गया है। हालांकि जो आपका डाक है वो आपका उचित माध्यम से पाँच छः दो हज़ार तेईस तक आपका जो पता दिया गया उस पते पे पहुंच जाना चाहिए। और अधिक जानकारी के लिए आप जो है इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। एक यहाँ पे महत्वपूर्ण जानकारी दिया गया है, जो भी प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित होने वाली है उस प्रतियोगिता परीक्षा, कौशल परीक्षण और कंप्यूटर प्रवीणता परीक्षा एवं साक्षात्कार के संबंध में सूचना का प्रकाशन जो होगा आपको इस वेबसाइट से मिलता रहेगा। आगे आते हैं, जाते हैं इस भर्ती के बारे में। तो भर्ती जो है आपको निकल कर आई हुई है सात अलग अलग पोस्टों के लिए, जिसमें से है मैंने पोस्ट की जानकारी दे दिया गया है कि इस पोस्ट में कितनी सीटें अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। कैटेगरी के अनुसार कितनी सीट किस कैटेगरी के लिए रिजर्व रखा गया है वो भी जानकारी यहाँ पे दिया गया है। नीचे आइएगा, यहाँ पे आपको मिलेगा इससे संबंधित जानकारी। तो हमको जानकारी क्या चाहिए, क्वालिफिकेशन और शैक्षणिक योग्यता की और सैलरी की। तो शैक्षणिक योग्यता जो है आवेदन जो करेंगे वो जो है आवेदन के समय आपको यह योग्यता प्राप्त होनी चाहिए। जैसे सहायक के लिए अगर आप आवेदन करते हैं इस पोस्ट के लिए तो आपको जो है किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था या विश्वविद्यालय से स्नातक या उसके समकक्ष और कंप्यूटर डिग्री आप डीसीए कम से कम आपके पास होना चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं तो आप आवेदन कर पाएंगे। लेखापाल के लिए यहाँ पे मान्यता प्राप्त बोर्ड से, यूनिवर्सिटी से आपको स्नातक या उसके समकक्ष डिग्री होना चाहिए और एक वर्ष का डिप्लोमा कंप्यूटर में होना चाहिए। यानी एक वर्ष का डिप्लोमा का बात हो गया फ्रेंड्स एडीसीए। अगर आप एडीसीए किए हैं तो आप आवेदन कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जो नेक्स्ट जो है कंप्यूटर ऑपरेटर की है, इसमें आप सैलरी आप खुद से देख लीजिएगा। किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से अगर आप स्नातक किए हैं और डीसीए किए हैं और साथ ही साथ आपका टाइपिंग स्पीड जो है इंग्लिश में 40 और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट है तो आप आवेदन के एलिजिबिलिटी फुलफिल करते हैं। वहीं प्रयोगशाला अनुचर का जो होगा 10वीं पास है और शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं, साइकिल चलाना आपको आता है तो आप आवेदन कर पाएंगे। इसमें महिला भी कैंडिडेट आवेदन करेंगी जिनको साइकिल चलाना नहीं होगा। आगे बढ़ता है चालक, इसमें ड्राइवर का भी पोस्ट है जिसका क्वालिफिकेशन रखा गया है मैट्रिक पास और आपके पास एलएमवी लाइसेंस होना चाहिए और आपको उसके बाद जो होगा 2 वर्ष का आपको अंदर जो होगा गाड़ी चलाने में एचएमवी लाइसेंस प्राप्त होना होगा। यानी आपका क्वालिफिकेशन जो रखा गया है आपके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस और मैट्रिक पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। ये बाकी बात जो है आगे का है तो आगे का बात आगे हम करेंगे। उसके बाद लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का जो है इसमें भी आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए और डीसीए कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए और 40 वर्ड 40 और 30 का कंप्यूटर टाइपिंग होना चाहिए। वहीं गार्डनर की जो है इसमें आपको 10वीं पास होना चाहिए और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए और साइकिल चलाना आपको आता है तो आप आवेदन कर पाएंगे। ये तो हो गया क्वालिफिकेशन। अब आपका जो उम्र की कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा उस पर हम देखते हैं। इसमें आपको आवेदन करने के लिए आपको जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और क्रीमी लेयर जो भी आपको पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा या एस सी एस टी के उम्मीदवार होंगे उनको यहाँ पे देना होगा। वहीं हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे उम्र सीमा की। तो उम्र सीमा का आपका कैलकुलेशन जो हैगा 19/5/2023 को कम से कम आपकी उम्र 18 वर्ष होना चाहिए और अधिकतम उम्र जो होगा इसमें अनरिजर्व के लिए 37 वर्ष रखा गया है और पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष और महिला के लिए 40 वर्ष और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को 42 वर्ष रखा गया है। यह जो है आपका क्वालिफिकेशन है, अगर इतना आपके पास है तो आप आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे बाकी सब जानकारी जो दिया गया है सिलेक्शन से जानकारी दिया गया है कि आपका एग्जाम जो होगा वो आपको 80 नंबर का एग्जाम होगा और आपको 20 नंबर का इंटरव्यू होगा, यानी टोटल आपका 100 पे आपको मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा।
नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक बात बताई गई है, उसको आप इग्नोर करके नहीं चल सकते हैं। सबसे लास्ट में आएंगे तो इसमें एक बात बताया गया था कि आपका जो है वेबसाइट से आप आवेदन करेंगे, लेकिन यहाँ पे दिया गया है कि आपको हस्तलिखित जो होगा आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं 21 नंबर पॉइंट में दिया गया है कि हस्तलिखित आवेदन जो होगा वो स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी जो अपने हाथ से लिखेंगे। इसको लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो है, यह जो है आवेदन फॉर्म है और इसी आवेदन फॉर्म को आपको फिल करना है। जो जो यहाँ पे दिया गया है सभी आपको फिल करना है। आपको जो है आपका बैंक से एक डीडी बनवा लेना है, बैंक से डिमांड ड्राफ्ट आप बनाएंगे, उसके कब जारी किया गया है, डिमांड ड्राफ्ट की संख्या, आपका एप्लीकेशन फ़ी, तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी आपको 200 लगेगा एससी एसटी और विकलांग के लिए, और बाकी जो कैंडिडेट होंगे जनरल ओबीसी ईबीसी के उनको 800 रुपये चार्ज यहाँ पे पेएबल होगा। तो ये राशि यहाँ पे डालेंगे और आपका नाम डालेंगे और वेतन का स्तर यहाँ पे विज्ञापन संख्या और क्रम संख्या यहाँ पे आप डालेंगे। इस तरह से आपको आवेदन करना है। नए अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन भरे जाने का जो यहाँ पे दिया गया आवेदन आपको पूरी इसी तरह से आपको फिल करना है। और अगर आप पुराने किए हैं तो आप इस तरह से करेंगे। नए के लिए जो है आपको सिंपल यहाँ से आपको फिल करना है, ऊपर वाला आपको छोड़ देना है। तो ये आपको आवेदन फॉर्म हो गया। इसके रिगार्डिंग जो नोटिफिकेशन जारी, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको मिलेगा विज्ञापन संख्या, यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन किया गया है। मैं इसको थोड़ा सा बैक कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे देखते हैं एड्स भी यहाँ पे चल रहा है, तो नेट कनेक्ट है तो जाहिर सी बात है एड्स आपको जो भी यहाँ पे ऐड होगा वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो विज्ञापन संख्या आपको मिलेगा देखने के लिए कि विज्ञापन संख्या 4 और 23 का जो 26/4/2023 को आवेदन फॉर्म आमंत्रित किया गया था, इसमें आपको शुद्धि के लिए यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें है कंडिका, जो आवेदन फॉर्म का कंडिका है उसमें बाकी सब कैटेगरी का तो नाम दिया गया है, लेकिन इसमें ईडब्ल्यूएस का नाम नहीं दिया गया, जिक्र नहीं किया गया, जिसको जोड़ने के लिए इस शुद्धि पत्र को जारी किया गया है। साथ ही साथ इसमें विज्ञापन संख्या एक कंडिका 21 में अभ्यर्थी द्वारा विद्यालय वेबसाइट पर विज्ञापन के लिए निर्धारित आवेदन पत्र में हस्तलिखित आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे के स्थान पर, यानी पहले जो दिया गया था उसके स्थान पर अभ्यर्थी द्वारा विश्वविद्यालय पर विज्ञापन के लिए निर्धारित आवेदन फॉर्म या आवेदन प्रपत्र प्रारूप हस्तलिखित स्वीकार नहीं किए जाएंगे, परंतु आवेदन फॉर्म जो होगा वो हस्तलिखित मान्य किया जाएगा। यानी जो रिक्त स्थान है उसको आप हस्तलिखित रूप से आप आवेदन कर पाएंगे। यानी कहने का मतलब है कि जो आपका आवेदन फॉर्म है, जो यहाँ पे आवेदन फॉर्म है, इसको आपको जो डॉट डॉट दिया है इसको आप फिल करके जो है आवेदन कर पाएंगे।
तो इसमें आपको अब कोई कोई दिक्कत नहीं है। यह वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। पूरा पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं नए और नए वीडियो में। जय हिंद।